हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको जॉइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन मेन यानी कि जे डबल ई main 2021 उसकी डेट, वो इंजीनियरिंग के एडमिशन्स के लिए जे डबल ई एग्जाम्स का फॉर्म आपको कैसे फिल करना है और जो 2020 था, लास्ट ईयर था, उसके कंपैरिजन में इस साल में क्या-क्या चेंजेस हुए हैं और आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है, ये वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। जिस J double E exam is very important for admissions into engineering, architecture, ये सारे बच्चों के लिए। तो अगर आप ट्वेल्थ में है या आपके कोई रिलेटिव का लड़का ट्वेल्थ में है तो आप प्लीज़ उसको ये वीडियो की लिंक फॉरवर्ड करना। ये जो वेबसाइट्स या ये जो भी मैं बता रहा हूँ, ये सारी वेबसाइट्स की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिखी हुई है, तो आपको गूगल सर्च करने की भी ज़रूरत नहीं है। ये सारी लिंक आपको एक ही जगह से ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी। सबसे पहली चीज़, इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म भरना है उसकी जो लास्ट डेट है सिक्सटीन्थ दिसंबर से शुरू हो चुका है और ये सिक्सटीन्थ जनवरी तक चलेगा। कि मुझे जो, आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि मुझे फॉर्म भरना है सिक्सटीन्थ जनवरी 2021 तक, ठीक है। एक चीज़ ये हो गई। दूसरा, एक यहाँ पे इंफॉर्मेशन बुलेटिन है। अगर आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो एक पूरी गाइडलाइन है उसकी जो ओपन हो जाएगी। उसका एक पीडीएफ फाइल है जो ऑलमोस्ट आपके लिए 59 पेजेस का है, जिसमें सारी गाइडलाइन एलिजिबिलिटी से लेके क्या क्या आपको सर्टिफिकेट्स अपलोड करने पड़ेंगे, कब तक आप अपलोड करोगे, ये सारी चीज़ें लिखी हुई है। तो आप इसको भी पढ़ सकते हो। मैं आपको सब कुछ ये डिटेल्स में बताने वाला हूँ जो ज़रूरी है, जिसकी वजह से आप इमीडिएटली फॉर्म भर सकोगे। Another important thing that let me take you to the apply for J double E main 2021। यहाँ पे आपको क्लिक करना है दोस्तों। आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने दो ऑप्शंस आ जाएंगे। पहला है स्टेप्स टू अप्लाई ऑनलाइन, तो उसके देखिए चार स्टेप्स है। अप्लाई फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, दूसरा है फिल ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, तीसरा है upload scan photo and signature, और फोर्थ ऑप्शन है आपको एग्जामिनेशंस की फीस भरनी है। तो अभी मैं पहली बार ये वेबसाइट्स देख रहा हूँ, तो मुझे सबसे पहले यहाँ क्लिक करना है न्यू रजिस्ट्रेशन पे। आप जैसे ही न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट गाइडलाइन जो मैंने आपको अभी बुलेटिन बताया था उसमें से जो एक्सट्रैक्ट करके रखी गई है, ये गाइडलाइन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। जैसे कोई स्टूडेंट्स है, कोई लड़का है, उसको बी या बी टेक करना है आफ्टर योर ट्वेल्थ, राइट, तो उसके लिए पेपर वन होता है। और जैसे आपकी कैटेगरी जनरल है या ई डब्ल्यू एस है या ओ बी सी है, उसमें भी दो ऑप्शन है, अगर आप मेल हो या फीमेल हो, राइट। तो मेल के लिए फीस है सिक्स फिफ्टी रुपीज़, ये, ये जो इंडियन है उनके लिए, और जो फीमेल है यानी कि गर्ल स्टूडेंट्स है उनकी फीस है थ्री ट्वेंटी फाइव, फिफ्टी परसेंट यहाँ पे डिस्काउंट दिया गया है। फिर उसी तरह से जो कैटेगरी के बच्चे हैं जैसे एस सी, एस टी या पी डब्ल्यू डी, राइट, उसमें भी मेल है या फीमेल है तो उसकी फीस सेम है थ्री ट्वेंटी फाइव, थ्री ट्वेंटी फाइव।
ये इंडियन रेसिडेंट के लिए है। अगर आप आउट ऑफ इंडिया से अगर ये वीडियो को देख रहे हो तो आपके लिए फीस अलग है, वो यहाँ लिखी हुई है, राइट। तो आपको ये चीज़ पहले, सबसे पहले ये ध्यान में रखनी है। अच्छा, इस बार आ, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि this time you have an option to give this exam four times. आप चार बार मैक्सिमम ये एग्जाम दे सकते हो, चार बार, और उसमें से जो आपका बेस्ट स्कोर होगा वो काउंट होगा। तो आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है, आई विल टेल यू. जैसे आपको अगर कोई दो फॉर्म भरना है, अगर कोई लड़का ऐसा है कि जिसको इंजीनियरिंग का भी फीस फॉर्म भरना है और आर्किटेक्चर का भी भरना है, तो उसके लिए फीस क्या लगेगी ये यहाँ टेबल में दिखाया गया है कि अगर आपको दोनों एक साथ भरना है तो। और एक ही एग्जाम, जैसे किसी को टारगेट है Engineering admission ओनली, तो आप जे डबल ई चार बार दे सकते हो। मैं ये बताने वाला हूँ कैसे दे सकते हो, कब, कौन से मंथ में होगी, उसकी डेडलाइन क्या होगी, फीस कैसे भरनी है, ये बताने वाला हूँ आपको। अच्छा, अब यहाँ पे ये स्टेप्स आपको बताए गए हैं एप्लीकेशंस के। तो सबसे पहले आपको तो रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट करना है, उसके बाद you need to upload the scan images of candidates photograph और कैंडिडेट की सिग्नेचर। यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि आपके फोटोग्राफ और सिग्नेचर में मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए, उसको करेक्ट करने का आपको मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आपको ये बहुत ध्यान में रखना है। देखिए, the recent photograph should be इधर इन कलर और black and white with 80% face, यानी कि जो 80% है वो आपका चेहरा दिखना चाहिए, right, including your ears against white background. ये आपको ध्यान में रखना है। आप, आपने जो स्कैन फोटोग्राफ किया है और सिग्नेचर को जो स्कैन किया है उसकी फॉर्मेट जेपीजी या जेपीजे फॉर्मेट होना चाहिए। साइज है जो आपके फोटोग्राफ के स्कैन की वो 10 केबी से लेके 200 केबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। सिमिलरली सिग्नेचर की साइज जो फाइल है उसकी साइज 30 केबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, राइट। आपने अगर कैटेगरी सर्टिफिकेट्स आपको एप्लीकेबल है तो उस फाइल की साइज 300 केबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर आप पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट भी आपके लिए एप्लीकेबल है तो उसकी साइज भी 300 केबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ये, ये चीज़ आपको बहुत ध्यान में रखनी है। ये नोट है, it's very important, you have to read very carefully. Candidate has to upload only his और हर ओन फोटोग्राफ, किसी और का कर दिया तो प्रॉब्लम है। Signature and certificate as mention above in correct proper manner, as the facility for correction may not be possible. Corrections करने का आपको मौका नहीं मिलेगा। In case it is found at any time in the future that the candidate has used, uploaded the photograph, signature and certificate of someone else, किस आपके फ्रेंड का कर दिया आपके फॉर्म में, तो, तो देखिए, और आपने कुछ टेम्पर किया है तो आ, आपका अनफेयर मीन्स काउंट किया जाएगा and your, your application is likely to be rejected. तो बहुत ध्यान रखना है, केयरफुल रहना है पेरेंट्स और स्टूडेंट्स दोनों को। The confirmation page of the online application form will be generally only after successful payment by the candidate.
In case the confirmation page is not generated after the payment of fee, then the candidate may have to approach the concerned bank payment gateway in the helpline number and email given in the information bulletin, जो मैंने आपको पहले बताया था। उसमें आपको सारी डिटेल है कि अगर ये नहीं मिला है तो मुझे क्या करना है। पासवर्ड के लिए भी इंस्ट्रक्शन है, जब मैं अभी फॉर्म भरूंगा तो आपको मैं दिखाऊंगा कि आपको पासवर्ड रखने में क्या ध्यान रखना है। दोस्तों ये, ये सब करने के बाद आपको दो चीज़ होनी चाहिए, आपके पास अपना ईमेल एड्रेस होना चाहिए और एक मोबाइल नंबर होना चाहिए, क्योंकि ईमेल में ही सारा चीज़ आपको आएगी, सारी इन्फॉर्मेशन आएगी और मोबाइल नंबर पे आपको एसएमएस आएगा। ये, ये सारी इंस्ट्रक्शंस केयरफुली पढ़ने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक here to proceed पे क्लिक करना है। तो आपको ये सारी डिटेल्स पूछेंगे, राइट। आपको कैंडिडेट्स का नाम, father name, mother name, candidates date of birth, gender, identity type, identification number. जैसे कोई आइडेंटिटी में यहाँ पे मान लीजिए आपको आधार कार्ड है आपके पास, राइट, और आपको आधार, तो ये, ये आप ऑप्शन ले लीजिए, क्योंकि आधार का इसमें नहीं दिया है तो आप ये लीजिए, any other valid government identity proof, और आपको उसका नंबर डाल देना है इधर। उसका नंबर डालने के बाद ये सारा एड्रेस आप यहाँ टाइप कर दो। अच्छा, आपका प्रेजेंट एड्रेस यानी कि अभी आप जहाँ रहते हो और आपका परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है, तो आपको ये दोबारा फिल करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे ये चेक बॉक्स दिया है, आप इसको टिक कर देना, तो जो ऊपर वाला एड्रेस है ना वही वो एड्रेस ले लेगा नीचे। अच्छा, आप जब पासवर्ड सिलेक्ट करो तो खास ध्यान रखना, पासवर्ड के लिए देखिए जहां जैसे भी यहाँ ले गया तो ये बता रहा है password must be eight to thirteen character, minimum eight character होने चाहिए। कैरेक्टर यानी कीबोर्ड पे जो आपका टाइप कर रहे हो, राइट। तो जैसे, और उसमें से एक लेटर कैपिटल होना चाहिए, बाकी सब स्मॉल हो सकते हैं, लेकिन मिनिमम एक कैपिटल होना चाहिए, एक नंबर होना जरूरी है और एक स्पेशल सिंबल। स्पेशल सिंबल में इतने कैरेक्टर्स में से कोई भी आप एक ले सकते हो। जैसे कि मैं आपको बता दूं, मैं पासवर्ड रख रहा हूं जे, जे मैंने कैपिटल कर दिया, जे कैपिटल, और ई स्मॉल किया, जे डबल ई, उसमें जे कैपिटल कर दिया, यानी मेरा एक कैपिटल हो गया। फिर मुझे एक स्पेशल सिंबल, जैसे कि स्पेशल सिंबल मुझे ये यूज करना है एट द रेट, तो मैंने एट द रेट ले लिया, टू के जो ऊपर दिया है एट द रेट, और मैंने नंबर डाल दिया 2021 लेट से, तो ये मेरा 8 कैरेक्टर का पासवर्ड हो गया, राइट। उसके बाद यहाँ पे एक सिक्योरिटी क्वेश्चन है, आपको इस चार में से कोई एक क्वेश्चन सिलेक्ट करना है, उसका आपको जवाब दे दीजिए। यहाँ पे ये भी आपको याद रखना है। ये हो जाने के बाद ये जो नंबर दिया गया है वो आपको एंटर करना है। Then you have to click on the submit. अब जैसे सबमिट पे क्लिक करोगे तो एक बार वो आपको फिर से बोलेगा कि आपने जो नाम एंटर किया हुआ है, आपकी बर्थ डेट है, जो आपका ईमेल है, आपका मोबाइल है, वो सब वेरीफाई कर लो, और उसके सारे चेक बॉक्सेस आ जाएंगे, उसको टिक करना है कि मैंने ये वेरीफाई किया, ये वेरीफाई किया, ये वेरीफाई किया, और एक बार आप वेरीफाई कर दो दोस्तों, उसके बाद आपको फाइनल सबमिशन करना है, right. So this is how you can do the registration. Then you need to fill the application form. उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और फी का पेमेंट वो भी आपको ऑनलाइन करना है। अब मैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताने वाला हूँ कि इस बार क्या-क्या चेंजेस है और आपको क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पे होम पेज पे, ये वेबसाइट के होम पेज पे, ये वेबसाइट की लिंक आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिलेगी। यहाँ पे आपको क्लिक करना है फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस पे, तो एक पीडीएफ ओपन हो जाएगी। तो देखिए सबसे पहले यहाँ लिखा है in how many sessions will JEE main 2020 will be conducted.
तो जे डबल ई मेन इस बार चार बार कंडक्ट होने वाली है, एक फरवरी में, दूसरी मार्च में, तीसरी अप्रैल में और चौथी है मई में। आपको ध्यान रखना है, right. What is the advantage of the multiple J double E? Advantage ये रहेगा दोस्तों कि आपका जो बेस्ट स्कोर होगा ना वही काउंट होगा चार में से, अगर आप चार दे रहे हो तो, राइट। अगर आप एक दे रहे हो तो वही स्कोर काउंट होगा, आप दो दे रहे हो तो दो में से जो आपका बेस्ट होगा वही काउंट होगा। ये, ये बेनिफिट, राइट। तो आपको मेरे हिसाब से तो मेरा तो सजेशन ये है कि आपको हाँ डेफिनेटली हर एग्जाम के लिए फीस भरनी होगी, उससे ज़्यादा कोई नुकसान नहीं होगा। तो हमारी तो एडवाइस है कि आप चारों एग्जाम दे सकते हो, सिवाय कि आपका कहीं पे कंफ्लिक्ट नहीं आ रहा है बोर्ड की एग्जाम के साथ, then you should give it. दूसरी चीज़, when will the application window to apply for JEE Main 2021 will be available? तो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया कि 16 January is the last date, right? और आपको जो फीस पे करनी है वो 17 जनवरी तक फीस पे कर देनी है, राइट? ये, ये लास्ट डेट है और आपको अप्लाई कर देना है 16 जनवरी से पहले, राइट? अच्छा, दूसरा, candidate can apply for one session और मोर देन वन सेशन टुगेदर। अगर आपको किसी को ऐसा है कि मैं चारों चार सेशन का एक ही बार में अप्लाई कर दूं, yes you can do that, आप कर सकते हो, राइट। अच्छा, whether the candidate has to fill up the separate application for each session, no. अगर आपने मान लीजिए अभी एक बार एप्लीकेशन फॉर्म भरा और आपने एक ही महीने एक ही एग्जाम की फीस भरी है, जब आपकी एग्जाम खत्म हो जाएगी उसके दो तीन दिन के बाद, थोड़े दिन के बाद रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आने के बाद दो दिन के लिए या चार दिन के लिए फिर से विंडो ओपन होगा and you can apply with the same application number. तब आपको सिर्फ दूसरे एग्जाम की फीस भरनी पड़ेगी, एप्लीकेशन फॉर्म फिर से भरने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों। अच्छा, आप मान लीजिए कि आपने फरवरी सेशन के लिए अप्लाई नहीं किया है पहली एग्जाम के लिए, फिर आप मार्च में देने वाले हो, तो यस यू कैन अप्लाई। ज़रूरी नहीं कि आप अभी अप्लाई कर दो, लेकिन मेरा सजेशन ये है कि आपको जे डबल ई देना है, अगर इंजीनियरिंग में एडमिशन लेना है तो you must fill up the form before sixteen of January. रह जाए तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आपके ध्यान में आ गया है तो भर दो। Candidate can apply for another session after declaration of the result, yes you can do. मान लीजिए आपको, आपने डिसाइड किया था कि मेरे एग्जाम, पहले एग्जाम में अच्छा स्कोर आ जाएगा तो मैं दूसरी एग्जाम नहीं दूंगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मान लीजिए अच्छा स्कोर नहीं आया है, then you can fill up the form again, right. जो आपका फॉर्म है दूसरी फीस आप भर सकते हो, सिर्फ फीस ही भरनी पड़ेगी। अच्छा, whether a candidate can appear in one session और he has to appear in all four session, it is your choice. ये, ये आपको डिसाइड करना है कि आपको एक सेशन देना है, दो सेशन देना है या चार सेशन देना है दोस्तों, right. Yes you can fee pay the fees together, ये क्वेश्चन का वो अच्छी तरह से उन्होंने समझाया है। Whether candidate has to pay the fee for one session और all the four session and when the fees is to be paid. देखिए वो आपको डिसाइड करना है, पहले आप एक सेशन की भर सकते हो, चारों चार की साथ में भी भर सकते हो, और दूसरे सेशन की आप पहले सेशन के रिजल्ट आने के बाद जब विंडो ओपन होता है तब भी आप कर सकते हो। If any candidate has paid the fees for the session and he wish to withdraw the from the session और does not want to appear in the session, then his fees will be refunded. Yes, आपको रिफंड मिल जाएगा, आपको उसके गिवन डेडलाइन में आपको विड्रॉ कर लेना है, दैट्स इट, राइट। अगर आपने सारे सेशंस की फीस भर दी है और he did not appear to withdraw from the next session, then his fee will be refunded. Fees can also be carried forwarded. आप देखिए ये चीज़ बहुत अच्छी की है उन्होंने कि आप एक सेशन की फीस दूसरी सेशन में कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। जैसे कि फरवरी में आपने मार्च के लिए भरा था, लेकिन मार्च में आपकी बोर्ड की एग्जाम आ गई, आप वो एग्जाम दे नहीं पाओगे, तो आप उसके नेक्स्ट सेशन में उसको कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। आपको वो एप्लीकेशन विंडो में गिवन डेडलाइन में चेंज करना होगा, दैट्स इट, राइट। अच्छा, अगर आपने ये रिफंड का रिक्वेस्ट या ये कैरी फॉरवर्ड का रिक्वेस्ट वो डेडलाइन में नहीं किया है तो आपको इसका लाभ नहीं मिलेगा। कैंडिडेट्स को फॉर्म कैसे सबमिट करना है, ऑनलाइन ही करना है, कहीं स्कूल में नहीं जाना है और पेमेंट भी ऑनलाइन ही करना है, राइट। अच्छा, will the confirmation page remain the same for all session? Yes, आपका कंफर्मेशन पेज सेम रहेगा। Whether one application will be submitted by candidate for one session और more than one session for all session together. Multiple application form submitted by candidate for the same session will not be accepted at any cost. को दोस्तों एक ही फॉर्म भरना है। अच्छा, कौन सा स्कोर मेरा काउंट किया जाएगा मेरिट लिस्ट में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। अच्छा, आपके पास चॉइस है कि आप चार में से कितने सेशन में अपीयर होने वाले हो, तो यहाँ लिखा हुआ है clearly, very important, the candidates best NTA score of all the sessions. अगर आपने चार एग्जाम दिया है तो चारों में से जो आपका बेस्ट है वही आपके मेरिट लिस्ट में काउंट होगा दोस्तों, राइट। अच्छा, candidate can correct change in his particulars including city of exam center in the online application form. Yes, you can do that. Whether the NTA has changed the syllabus of the JEE main? No, syllabus आपका जो लास्ट ईयर था वही है, थोड़ी क्वेश्चंस की पैटर्न में थोड़ा चेंज हुआ, right. However, keeping in view the decision taken by different board all over India, NTA has decided that there will be a total of 90 questions in the question paper. Total 90 questions रहेंगे, उसमें से आपको 75 ही अटेम्प्ट करने होंगे, 15 क्वेश्चंस ऑप्शनल होंगे और वो जो ऑप्शनल होंगे उसमें कोई आपका negative marking नहीं होगा। मैं आपको अभी नीचे बताने वाला हूं वो किस टाइप से हर सब्जेक्ट का कैसे होगा, राइट। अच्छा, जे डबल ई कौन सी लैंग्वेज में होगी, तो देखिए very important news, J double E will be conducted in Assamese, Bengali, Gujarati, Gujarati में તમે આપી શકો છો, Kannada, Malayalam, Marathi, Odia, Punjabi, Tamil, Telugu, Urdu, in addition to Hindi and English. तो आपके पास ऑप्शन है कि आपको कौन सी लैंग्वेज में देनी है। अच्छा, इस बार दोस्तों जे डबल ई ऑफलाइन यानी पेन और पेपर में नहीं होने वाले हैं, it is going to be computer based test only. What are the dates of the examination? देखिए एग्जामिनेशन का डेट सेशन वन जो फरवरी में होने वाला है वो तेईस, चौबीस, पच्चीस एंड छब्बीस फरवरी आपको कोई डेट मिलेगा इसमें से। Session two as according to the city and as per your choice. Session two fifteen, sixteen, seventeen and eighteen March. Session 3 27, 28, 29, 30 April and last session 24, 25, 26, 27 and 28 May 2021. तो ये चार सेशन में आप कहीं पे भी आ, पेपर एग्जाम दे सकते हो। ये मल्टीपल एग्जाम्स रखे हैं, इसका फायदा ये हो सकता है क्योंकि इतनी सारे दिन है तो इतने सेट ऑफ पेपर्स बनेंगे। So you know one at once you are getting one set of paper, at other time you are getting other set of paper, तो आपकी लकी थोड़ा होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी when you appear for a multiple session. तो मेरा तो ये सजेशन है कि आपको हर सेशन में एग्जाम देना चाहिए, राइट। अच्छा, बीई बीटेक के लिए सेशंस का पैटर्न क्या रहेगा वो यहाँ पे दिखाया गया है। मैं उसका एक आपको अभी टेबल दिखा दूंगा, राइट। और आपको क्वेश्चन उसमें दो सेक्शन रहेंगे, आपका सेक्शन ए रहेगा और Section B रहेगा। सेक्शन ए में कितने क्वेश्चन होंगे, Section B में कितने क्वेश्चन होंगे, वो उन्होंने क्लियरली उस नोटिफिकेशंस में दिखाया गया है। Section ए में 20 होंगे तीनों सब्जेक्ट्स के, मैथ्स, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री। तो आप समझो कि सेक्शन ए के अगर 20-20 मार्क्स है आपके तो 60 हो गए, और Section B होगा तीनों सब्जेक्ट में, मैथ्स, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री में, उसमें 10-10 क्वेश्चन होंगे, लेकिन आपको कोई 5 ही क्वेश्चन के आंसर देने पड़ेंगे, यानी कि टोटल क्वेश्चन जो आप आंसर दोगे दोस्तों वो 75 हो जाएंगे, राइट। ये, ये चीज़ यहाँ पे उन्होंने दिखाई है कि each subject will have two section, section A will be of multiple choice question and section B will contain the question whose answer are to be filled in a numerical values. Section A होगा जो 20 मार्क्स का, वहां पे मल्टीपल क्वेश्चन होंगे। Section B जो होगा वहां पे numerical वैल्यूज आपको टेक्स्ट बॉक्स में लिखनी पड़ेगी, और वहां पे Section B में 10 क्वेश्चन होंगे, उसमें से आपको 5 ही सिलेक्ट करने हैं, बाकी जो 5 आप छोड़ दोगे उसमें कोई नेगेटिव मार्क्स नहीं होगा, राइट। तो ये इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स के लिए ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, आपको याद रखना है। दूसरा, how do I expect the choice of attempting 5 question in section B, right. You can select any 5 question you wish to answer, और उसमें आप थोड़ा इधर उधर चेंज भी कर सकते हो, आप you can change your mind also, तो आपको इसके लिए कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, राइट। और ये एग्जाम की डेट हमने आपको ऑलरेडी बता दी है, तो उसमें आपको डिटेल में जाने की जरूरत नहीं। ये क्वेश्चन है, what is the duration of the examination, of the timing of the examination for the candidate who wish to appear for B Arch as well as the B planning. तो उसका भी यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इंजीनियरिंग के बच्चों को ये पढ़ने की जरूरत नहीं है। What is the state code of eligibility, ये आपको कौन सा स्टेट आपके लिए एलिजिबल एप्लीकेबल होगा वो दिखाया गया है यहाँ पे, right. State code of eligibility means the code of the state from where the candidate has passed 12th, जो, जो स्टेट से आपने किया है वही आपका ये कोड हो जाएगा। अच्छा, अगर आप एनआईओएस बोर्ड से हो तो आपका क्या होगा वो यहाँ लिखा हुआ है। अच्छा, आप फॉरेन कंट्री से हो तो आपके पासपोर्ट के साथ आपको मैच करना है, वो सारी चीज़ें यहाँ लिखी हुई है दोस्तों, तो आपको वो देख लेना है, राइट। अच्छा, does NTA have any exemption for the divyangjan candidate? Yes, दिव्यांगजन कैंडिडेट्स के लिए जो एग्जेम्पशन है वो यहाँ लिखा हुआ है, आप उसको पढ़ सकते हो दोस्तों, right. Will BTech B Arch score of JEE Main will be use for admission to UPSEE 2021? Yes, वो वही स्कोर आपका यूज होगा, वो, वो सारी इंफॉर्मेशन लिखी हुई है। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट चीज है, what is the age limit to appear in JEE? There is no age limit for the candidates to appear in JEE, but the candidate who have passed the class 12 equivalent examination in 2019, 2020 and appearing in 2021 can appear for JEE Main, right. ये, ये रूल आपको ध्यान में रखना है।
राइट। कितनी बार आप दे सकते हो J double E, details may be obtained from this information, right. ये, ये चीज़ आप यहाँ देख लेना। What is the minimum academic qualification candidate, uh, मैं, मैंने बता दिया आपको कि minimum academic qualification for appearing in J double E, तो यहाँ पे लिख दिया है कि आपका ट्वेल्थ में ये तीन साल में अगर आपने किया हुआ है ट्वेल्थ नाइनटीन, uh, टू ट्वेंटी नाइनटीन, ट्वेंटी ट्वेंटी और आप ट्वेंटी ट्वेंटी वन में अपीयर हो रहे हो ट्वेल्थ में, then you are eligible, right. तो ये, ये सारे FAQs आपको यहाँ दिए गए हैं ताकि आपको थोड़ा इमीडिएटली हेल्प मिल जाए दोस्तों। अच्छा, ये लास्ट क्वेश्चन है, in case of foreign nations candidates आपको यहाँ पे उन्होंने पूछा होगा पिन कोड, तो आ, आप पिन कोड में आपको ये चीज़ डालनी होगी आपको जब ऑनलाइन फॉर्म भरना है तो। दूसरा मैंने एक आपको डॉक्यूमेंट्स बताया कि आप इंफॉर्मेशन बुलेटिन है जो ऑलमोस्ट आपके, अ, you know it's 59 page document, तो आप इसको भी थोड़ा ध्यान से देख लेना। जो मैंने आपको एग्ज़ाम का पैटर्न बताया था वो सब चीज़ यहाँ पे थोड़ी डिटेल में दी गई है। जो, जो मैंने आपको ये मार्क्स वगैरह का दिखाया था कि किस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन होगा, तो ये सारी चीज़ उन्होंने यहाँ पे टेबल में बताई गई है, तो आप वो थोड़ा उसको देख लेना। ये भी डॉक्यूमेंट्स आप पढ़ सकते हो। But I will tell you, जो मैंने अभी आपको इन्फॉर्मेशन दिया है वो सफिशिएंट है। ये जो तीनों डॉक्यूमेंट्स है, आपको ऑनलाइन एप्लीकेशंस कहाँ से करना है, फिर ये आपका FAQ और आपका ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन और ये वेबसाइट का होम पेज, ये चारों लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रखी हुई है दोस्तों। So wish you good luck. भूलना मत, date sixteenth January is the last date. आप जे डबल ई चार बार दे सकते हो। My personal suggestion is that you should give all the examination. Wish you very good luck for your bright future ahead. Thank you for watching the video and don't forget to share with your friends. Thank you.